C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का सातवां अध्याय। क्या तुम्हें पैटर्न दिखा? पेज निन्यानवे। यहाँ चित्र हैं, इनमें दो लड़कियाँ दिखाई गई हैं। ईशा, तुम्हारी स्कर्ट बहुत सुंदर है। मेरी माँ ने यह पैटर्न बनाया है। मैंने एक कुर्ते में इसी ब्लॉक से बना एक अलग पैटर्न देखा है। वह कैसे अलग था? तुम्हारी स्कर्ट में पैटर्न बनाने का नियम है। एक बार ब्लॉक ऊपर, फिर नीचे, फिर इसे दोहराया गया है। पर मेरे भाई के कुर्ते में यह पहले ऊपर की ओर है, फिर हर बार एक चौथाई घूम जाता है। नियम यह है कि ब्लॉक हर बार घड़ी की सुई की दिशा में एक चौथाई घूम रहा है। यहाँ कुछ पैटर्न दिखाए गए हैं। अब तुम इन दोनों नियमों का उपयोग करके इस ब्लॉक के साथ पैटर्न बना सकते हो। तुम पैटर्न के लिए अपना नियम भी बनाओ। पृष्ठ 107 8 गणित का जादू, पुस्तक चार, जहाँ एक ब्लॉक का तीन अलग-अलग तरीकों से उपयोग किया गया है, और पृष्ठ 145 गणित का जादू, पुस्तक तीन, जहाँ एक ही ब्लॉक को क्रम से दोहराया गया है। ब्लॉक के घड़ी के अनुसार घूमने पर चर्चा करें। पेज 100 Ghumav और पैटर्न। इस ब्लॉक पर विचार करो। इससे अलग-अलग पैटर्न बनाने के लिए इसे घड़ी की दिशा में Ghumav के हमने तीन अलग-अलग नियम बनाए हैं। बने हुए पैटर्न पर विचार करो। नियम एक, एक चौथाई घुमाकर इसे दोहराओ। नियम दो, इसे आधा घुमाकर दोहराओ। नियम तीन, इसे तीन चौथाई घुमाकर दोहराओ। अभ्यास का समय। एक, आगे क्या आना चाहिए? क, यहाँ एक पैटर्न दिया गया है। ख, ख, यहाँ एन दिया गया है जिसको एक चौथाई घुमाया गया है। इस प्रकार ये Z बन गया। अब इसको पुनः उसी प्रकार घुमाया गया तो ये फिर से एन बन गया। बच्चों को इसके अन्य विकल्प सोचने के लिए प्रेरित करें। घड़ी की विपरीत दिशा में घुमाने के उत्तर को भी मानें और उस पर चर्चा करें। पेज 101। यहाँ कुछ और पैटर्न्स दिए गए हैं जिनमें अलग-अलग आकृतियाँ हैं। ग, इसमें त्रिभुजाकार आकृतियाँ हैं। घ, इसमें वृत्त हैं। दो, इस पैटर्न पर विचार करो। क, सीधा एफ, तिरछा एफ, और अधिक तिरछा एफ, उससे भी अधिक तिरछा एफ। इस पैटर्न का नियम है 45 अंश का Ghumav हर बार। अगला क्या होना चाहिए? सही का निशान लगाओ। यहाँ तीन विकल्प दिए गए हैं। इसी नियम का इस्तेमाल करते हुए तब तक आगे बढ़ते जाओ जब तक शुरू का चित्र फिर न आ जाए। ख, सीधा एल, थोड़ा तिरछा एल, खाली स्थान। ग, सीधी पी, थोड़ी तिरछी पी, खाली स्थान। पेज 102। तीन, लाल रेखा के बाईं ओर नीचे कुछ पैटर्न दिए गए हैं। हर पैटर्न के लिए नियम लिखो। नियम का इस्तेमाल करते हुए आगे क्या आएगा उसे दाहिनी ओर से चुनो और निशान लगाओ। क, पैटर्न, नियम, विकल्प। ख, पैटर्न, नियम, विकल्प। ग, पैटर्न, नियम, विकल्प। घ, पैटर्न, नियम, विकल्प। पेज 103। पैटर्न को ढूंढें। उस तस्वीर पर निशान लगाओ जो नियम के अनुसार नहीं है, उसे ठीक भी करो। क, पैटर्न्स। ख, पैटर्न्स। ग, पैटर्न्स। घ, पैटर्न्स। जादुई Varg. याद है हमने जादुई Trikon बनाए थे? आओ अब कुछ जादुई Varg बनाएं। इस Varg को 46 से 54 तक की संख्याओं से भरो। नियम, हर पंक्ति का जोड़ 150 है। यहाँ दो Varg दिए गए हैं जिनको नौ बराबर बराबर वर्गों में बांटा गया है। पहले Varg को 46 से चौवन तक की संख्याओं से भरो, दूसरे Varg को 21 से 29 तक की संख्याओं से भरो। पैटर्न 25, पैटर्न 46, उनचास, बावन, सैंतालीस। इस Varg को 21 से 29 तक की संख्याओं से भरो। नियम, हर पंक्ति का जोड़ 75 है। इसी तरह के जादुई पैटर्न के लिए तुम गणित का जादू पुस्तक चार के पृष्ठ 11 को देख सकते हो। पेज 104। जादुई Shatkon. अंकों के पैटर्न को Shatkon में देखो। ऑप्शन, अंकों के पैटर्न पर Shatkon में विचार करो। हर भुजा पर दो गोले और एक चौकोर खाना है। यहाँ एक पैटर्न दिखाया गया है और एक लड़की दिखाई गई है। तुम्हें हर खाने में वह Sankhya मिलेगी जो उसके साथ वाले गोलों में लिखी संख्याओं को गुणा करने से आएगी।
सत्तर, चौदह, अट्ठानवे, सात, सत्तर, दस, बीस, दो, छब्बीस, तेरह, पैंसठ, पाँच। पाँच गुणा तेरह बराबर पैंसठ। खाने में लिखी Sankhya पैंसठ पर विचार करो। इसके दोनों ओर कौन से गोले हैं? खाली जगह गुणा खाली जगह बराबर सत्तर। क्या तुम देख सकते हो कि यह नियम कैसे काम करता है? नीचे दिए Shatkon को भरने के लिए इसी नियम का उपयोग करो। क। ग्यारह, खाली जगह, नौ, एक सौ आठ, खाली जगह खाली जगह, सात, खाली जगह, सत्रह, खाली जगह, छः, खाली जगह। ख, खाली जगह खाली जगह, अठहत्तर, खाली जगह, एक सौ चार, आठ, खाली जगह, आठ, खाली जगह खाली जगह, चौंसठ, चार, खाली जगह। अब तुम अपना जादुई Shatkon भी बनाओ। इस बात पर चर्चा करें कि Shatkon छह भुजाओं की बंद आकृति है, पर इसके मूल्यांकन की आवश्यकता नहीं है। पेज 105। संख्याएँ ही संख्याएँ। 24 जमा 19 जमा सैंतीस बराबर सैंतीस जमा चौबीस जमा उन्नीस। दो सौ पंद्रह जमा एक सौ बीस जमा छः सौ बराबर छः सौ जमा दो सौ पंद्रह जमा एक सौ बीस। क्या ये बराबर हैं? खाली स्थान को इसी तरह भरो। क चौदह जमा खाली जगह जमा खाली जगह बराबर चौंतीस जमा चौदह जमा बीस। ख खाली जगह जमा बयालीस जमा खाली जगह बराबर पैंसठ जमा खाली जगह जमा अस्सी। ग दो सौ जमा तीन सौ जमा खाली जगह बराबर खाली जगह जमा चार सौ जमा खाली जगह। घ खाली जगह जमा खाली जगह जमा खाली जगह बराबर खाली जगह जमा खाली जगह जमा खाली जगह। अब इसे समझो। अड़तालीस गुणा तेरह बराबर तेरह गुणा अड़तालीस। जाँच करो कि यह ठीक है या नहीं। उल्टा सीधा वैसे का वैसा। एक सौ इक्कीस।
121 में तुम्हें कुछ खास दिख रहा है? क्या यह तो केवल एक संख्या है? देखो, यह संख्या चाहे बाईं ओर से या दाहिनी ओर से पढ़ें, वही रहती है। अरे हाँ, यह दाएँ से बाएँ पढ़ने पर भी एक, दो, एक ही है। यहाँ दो बच्चे बात कर रहे हैं। वहाँ एक चिड़िया भी बैठी है और एक पेड़ है। बच्चों से चर्चा करें कि संख्याओं का स्थान अदल-बदल करने से उनके जोड़ में कोई अंतर नहीं आता। पेज 106। आओ समझें ऐसी संख्याएँ कैसे मिलेंगी। कोई भी संख्या लो, जैसे तैंतालीस। अब इसके अंकों को उल्टा कर दो, चौंतीस। अब उन्हें जोड़ो, सतहत्तर। सतहत्तर एक ऐसी ही विशेष संख्या है, इसी तरह की बहुत सी संख्याएँ हैं। हमने संख्या को पीछे से आगे लिखकर उल्टा कर दिया है। यहाँ कुछ बच्चे और पक्षी दिखाए गए हैं। एक और संख्या लो, अड़तालीस। इसके अंकों को उल्टा कर दो, चौरासी। फिर उन्हें जोड़ो, एक सौ बत्तीस। क्या यह विशेष संख्या है? नहीं। क्यों नहीं? चलो अब इस संख्या को आगे देखें, एक सौ बत्तीस। इन अंकों को फिर से उल्टा कर दो, दो सौ इकतीस। अब दोनों को जोड़ो, तीन सौ तिरसठ। है ना? तीन सौ तिरसठ एक विशेष संख्या। कई बार विशेष संख्या पाने के लिए हमें कुछ Zyada कदम उठाने पड़ते हैं। अब तुम इन संख्याओं को विशेष संख्याओं में बदलने की कोशिश करो। क अट्ठाईस, ख एक सौ बत्तीस, ग दो सौ तिहत्तर। अब हम शब्दों को विशेष तरीके से लिखते हैं। जलज, कनक, no lemons, no melon, step, not, on, pets. क्या तुमने ध्यान दिया कि दोनों तरफ़ से पढ़े जाने पर वे एक जैसे ही हैं, दाएँ से बाएँ या बाएँ से दाएँ? अब कुछ और शब्द ढूंढो जो उल्टा सीधा एक जैसे पढ़े जा सकें। विशेष शब्द या अक्षर जो दोनों ओर से एक ही तरह पढ़े जाते हैं, उन्हें पैलिंड्रोम्स कहते हैं। ऐसे शब्दों को दोनों तरफ़ से पढ़ने में छात्रों की मदद करें। पेज 107। कैलेंडर का जादू। नीचे दिए गए कैलेंडर पर विचार करो। चलो कैलेंडर पर तीन गुणा तीन अर्थात नौ तिथियों का बक्सा बनाएँ और कुछ जादू देखें। यह कैलेंडर में एक 31 दिन के पूरे महीने को दर्शाया गया है, जिसमें संख्याएँ तीन, चार, पाँच, दस, ग्यारह, बारह, सत्रह, अठारह और उन्नीस को एक Varg में दर्शाया गया है।
मैं बक्से की इन संख्याओं का जोड़ तुरंत कर सकती हूँ, पर इसमें तो कुछ समय लगेगा। संख्याओं का जोड़ निन्यानवे है। सबसे छोटा अंक लो, तीन, उसमें आठ जोड़ दो, जमा आठ, बराबर ग्यारह। उसको नौ से गुणा करो, गुणा नौ, कुल निन्यानवे। अरे, बीच का अंक लो और उसे नौ से गुणा कर दो, देखो और भी जल्दी उत्तर आता है। अब तुम एक कैलेंडर में कोई भी तीन गुणा तीन का बक्सा लो और उसका जोड़ इसी तरीके से मालूम करो। इस खेल को अपने परिवार के साथ खेलो। गणित का जादू पुस्तक तीन पृष्ठ 105 106 में कैलेंडर के जादू पर बच्चे कुछ और जादू देख सकते हैं। पेज 108। कुछ और संख्या पैटर्न। कोई भी संख्या लो, उसे बारी बारी से दो, तीन, चार खाली जगह से गुणा करो। हर बारी में तीन भी जोड़ो। उत्तर में कितना अंतर आता है? क्या यह अंतर हर बारी में एक जैसा है? बारह गुणा दो जमा तीन बराबर सत्ताईस। बारह गुणा तीन जमा तीन बराबर उनतालीस। बारह गुणा चार जमा तीन बराबर इक्यावन। बारह गुणा पाँच जमा तीन बराबर तिरसठ। बारह गुणा खाली स्थान जमा तीन बराबर खाली जगह। खाली जगह गुणा सात जमा तीन बराबर खाली जगह। खाली जगह गुणा खाली जगह जमा तीन बराबर खाली जगह। खाली जगह गुणा खाली जगह जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। अब दूसरी संख्याओं के साथ भी ऐसा करो और जोड़ने के लिए अलग-अलग संख्या लो। नीचे दी गई संख्याओं पर विचार करो। पैटर्न पर ध्यान दो। क्या तुम इसे आगे बढ़ा सकते हो? ब्रैकेट नौ घटा एक ब्रैकेट बंद भाग आठ बराबर एक। अट्ठानवे घटा दो भाग आठ बराबर बारह। नौ सौ सत्तासी घटा तीन भाग आठ बराबर एक सौ तेईस। नौ हज़ार आठ सौ छिहत्तर घटा चार भाग आठ बराबर खाली जगह।
अट्ठानवे हज़ार सात सौ पैंसठ घटा पाँच भाग आठ बराबर खाली जगह। खाली जगह घटा खाली जगह भाग आठ बराबर खाली जगह। खाली जगह घटा खाली जगह भाग आठ बराबर खाली जगह। बच्चों को बाईं ओर की संख्याओं को ज़ोर से पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करें, चाहे वे उन्हें ठीक से नहीं पढ़ सकते हों। कुछ संख्याएँ बहुत बड़ी हैं। बच्चों को इन संख्याओं को पढ़ने में सहायता करने के लिए एक लाख या सौ हज़ार की अवधारणा दोहराएँ। पेज 109 स्मार्ट जोड़। यहाँ दो बच्चे बात कर रहे हैं। जब कोई दस संख्याएँ एक साथ जोड़ने को देगा तो कैसे करोगे? ओह, मैं तो तुरंत ही कर लूँगा। होशियार हो, बताओ तुम इसे कैसे करोगे? मैं तो बिना जोड़े ही कर सकता हूँ। एक जमा दो जमा तीन जमा चार जमा पाँच जमा छः जमा सात जमा आठ जमा नौ जमा दस बराबर पचपन। ग्यारह जमा बारह जमा सात बार खाली स्थान जमा बीस, फिर इक्कीस जमा आठ खाली स्थान जमा तीस बराबर खाली स्थान, फिर इकतीस जमा आठ खाली स्थान जमा चालीस बराबर खाली स्थान, फिर इकतालीस जमा आठ खाली स्थान जमा पचास बराबर खाली स्थान, फिर इक्यावन आठ खाली स्थान जमा साठ बराबर पाँच सौ पचपन, फिर इकसठ जमा आठ खाली स्थान जमा सत्तर बराबर खाली स्थान। पहली पंक्ति में एक से दस तक का योग दिया गया है। बाद की पंक्तियों में आपको उसी प्रकार से खाली स्थानों को भरना है। क्या इसके उत्तर में कोई पैटर्न नजर आता है? मजा विषम संख्याओं का। पहली दो विषम संख्याएँ लो, अब उन्हें जोड़ो, देखो क्या उत्तर आता है। अब हर बार अगली विषम Sankhya जोड़ते जाओ। ऑप्शन, सोचो क्या उत्तर आता है। एक जमा तीन बराबर चार बराबर दो गुणा दो। एक जमा तीन जमा पाँच बराबर नौ बराबर तीन गुणा तीन। एक जमा तीन जमा पाँच जमा सात बराबर सोलह बराबर चार गुणा चार। एक जमा तीन जमा पाँच जमा सात जमा नौ बराबर खाली जगह बराबर खाली जगह गुणा खाली जगह।
एक जमा तीन जमा पाँच जमा सात जमा नौ जमा ग्यारह बराबर खाली जगह बराबर खाली जगह गुणा खाली जगह। एक जमा तीन जमा पाँच जमा सात जमा नौ जमा ग्यारह जमा तेरह बराबर खाली जगह बराबर खाली जगह गुणा खाली जगह। तुम आगे कहाँ तक जा सकते हो? जब हम पहली n विषम संख्याओं को जोड़ते हैं तो हमें उनका जोड़ n गुणा n मिलता है। बच्चों को संख्याओं को जोड़ने के लिए खुला छोड़ दें। पेज 110। बूझो मेरी Sankhya. बन्ने और विनोद किसी सोची हुई Sankhya के बारे में संकेत लिखकर अंदाज़ा लगाने का खेल खेल रहे थे। दोनों एक दूसरे की सोची गई Sankhya का संकेत द्वारा पता लगाने की कोशिश कर रहे थे। क्या तुम उनकी सोची हुई संख्याओं का पता लगा सकते हो? यह सौ के आधे से बड़ा है। यह छह Dahayi से Zyada और सात Dahayi से कम है। Dahayi का अंक Ikayi के अंक से एक अधिक है। Sankhya के अंकों का जोड़ ग्यारह है। मेरी सोची हुई Sankhya क्या है? यह सौ के आधे से छोटा है। यह चार Dahayi से Zyada और पाँच Dahayi से कम है। Dahayi का अंक Ikayi के अंक से दो अधिक है। अंकों का जोड़ छह है। मेरी सोची हुई Sankhya क्या है? अपनी सोची हुई Sankhya के लिए संकेत लिखो, फिर उसे अपने दोस्त को देकर उसे वह सोची हुई Sankhya जानने को कहो। संख्याओं का जादू। क, अपने दोस्त को कहो, अपनी आयु लिखो, उसमें पाँच जोड़ो, जोड़ को दो से गुणा करो, उसमें से दस घटाओ, फिर दो से भाग दो। तुम्हें क्या मिला? क्या तुम्हारा दोस्त हैरान है? पेज 111। ख, एक Sankhya लो, खाली जगह, उसे Dugna करो, खाली जगह गुणा दो बराबर खाली जगह। पाँच से गुणा करो, खाली जगह गुणा पाँच बराबर खाली जगह। उत्तर को दस से भाग करो, खाली जगह भाग दस बराबर खाली जगह। ग, एक Sankhya लो, खाली जगह, उसे Dugna करो, खाली जगह गुणा दो बराबर खाली जगह। फिर से Dugna करो, खाली जगह गुणा दो बराबर खाली जगह। ली गई Sankhya को उत्तर में जोड़ो, खाली जगह जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। अब फिर Dugna करो, खाली जगह गुणा दो बराबर खाली जगह। दस से भाग करो, खाली जगह भाग दस बराबर खाली जगह। घ, दी गई संख्याओं के पैटर्न को ढूंढो और आगे बढ़ाओ। एक बराबर एक गुणा एक। एक सौ इक्कीस बराबर ग्यारह गुणा ग्यारह। बारह हज़ार तीन सौ इक्कीस बराबर एक सौ ग्यारह गुणा एक सौ ग्यारह। बारह लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ इक्कीस बराबर खाली जगह। ऐसे ही अपना संख्याओं का जादू बनाओ। इसी के साथ चौदह अध्यायों की इस पुस्तक का सातवां अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाजी। तकनीकी नियंत्रण बैटलंग लिंगदोह। तकनीकी सहायक विकास संघवान। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.